विज्ञान से जुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चैनल की सदस्यता लेना ना भूलें और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
बुलेटिन कोविड 19 में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ दीक्षा चौधरी। देश में कोरोना की दूसरी लहर का असर लगातार कम हो रहा है, लेकिन आने वाले समय में कोरोना को लेकर किसी भी स्थिति से निपटने की तैयारियाँ अभी से शुरू कर दी गई हैं। खासकर बच्चों में अगर कोरोना का संक्रमण होता है तो उनके इलाज के दौरान कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है। इसी को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत आने वाले स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय यानी डीजीएचएस ने बच्चों में कोरोना का संक्रमण होने पर उनके इलाज के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसमें कहा गया है कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों में रेमडेसिविर दवा का इस्तेमाल ना किया जाए। साथ ही बच्चों में सीटी स्कैन भी तभी किया जाए जब इसकी बहुत ज्यादा जरूरत हो। बच्चों में स्टेरॉइड्स के इस्तेमाल को लेकर के भी खास सावधानी बरतने को कहा गया है। स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल सिर्फ गंभीर मरीजों में डॉक्टरों की निगरानी में ही किया जाना चाहिए। स्टेरॉइड्स उन बच्चों के लिए खतरनाक हो सकते हैं जिनमें कोरोना के ज्यादा लक्षण नहीं हैं। इन गाइडलाइंस में ये बताया गया है कि हल्के लक्षण वाले बच्चों को 10 से 15 एमजी पैरासिटामोल की डोज दी जा सकती है, जिसे बुखार और गले में दर्द होने की सूरत में हर 4 से 6 घंटे में लिया जा सकता है। गाइडलाइंस में 12 साल से अधिक उम्र के बच्चों को उंगली पर पल्स ऑक्सीमीटर लगाकर बड़ों की देखरेख में 6 मिनट वॉक टेस्ट करने की भी सलाह दी गई है। हालाँकि बिना लक्षण वाले कोरोना पीड़ित बच्चों के लिए इन गाइडलाइंस में किसी खास इलाज की बात नहीं कही गई है और कहा गया है कि उन्हें पौष्टिक भोजन लेने के साथ-साथ कोविड अनुरूप व्यवहार का पालन करते रहना चाहिए। भारत के औषधि महानियंत्रक यानी कि डीसीजीआई ने वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सीएसआईआर और Laxai life sciences private limited को कोविड-19 के मरीजों पर कोल्किसिन दवा के क्लिनिकल ट्रायल को मंजूरी दे दी है। सीएसआईआर के मुताबिक सामान्य देखभाल और इलाज के साथ इस दवा का उपयोग हृदय रोग से पीड़ित कोविड-19 मरीजों के लिए मददगार साबित होगा। साथ ही ये दवा प्रो इंफ्लेमेटरी साइटोकिन्स को कम करके जल्द संक्रमण मुक्त होने में भी मदद करेगी। दुनिया भर में हुए कई अध्ययनों में इस बात की पुष्टि हो चुकी है कि कोविड-19 संक्रमण और पोस्ट कोविड सिंड्रोम के दौरान हृदय संबंधी जटिलताओं की वजह से कई लोगों की जान चली जाती है और इसीलिए नई दवाओं की तलाश जरूरी है। कोल्किसिन दवा के क्लिनिकल ट्रायल में सीएसआईआर के दो संस्थान सीएसआईआर आईआईसीटी हैदराबाद और सीएसआईआर आईआईआईएम जम्मू साझेदार हैं।
लक्साई लाइफ साइंसेस के मुताबिक इस ट्रायल के लिए देश भर में कई जगहों पर मरीजों के नामांकन का काम शुरू हो चुका है और अगले 8 से 10 हफ्तों में ये क्लिनिकल ट्रायल पूरा हो जाने की उम्मीद है। उम्मीद की जा रही है कि इस दवा से अस्पताल में भर्ती कोरोना के मरीजों के इलाज में काफी मदद मिल सकती है। ट्रायल के परिणामों और नियामक संस्था से मंजूरी मिलने के आधार पर बड़ी संख्या में ये दवा लोगों को उपलब्ध कराई जा सकती है। पुणे के एक स्टार्टअप फर्म ने एक ऐसा नए प्रकार का मास्क तैयार किया है जो कोरोना वायरस के संपर्क में आने पर उस पर हमला करता है और उसे निष्क्रिय कर देता है। Thinker Technologies India Private Limited नाम की इस कंपनी के मुताबिक इस मास्क को थ्री डी प्रिंटिंग और साथ ही दवाओं के सम्मिश्रण से तैयार किया गया है। मास्क पर एंटीवायरल एजेंट का लेप लगाया जाता है, जिसे वायरुसाइड्स भी कहा जाता है। लेप के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सामग्री में सोडियम ओलेफिन सल्फोनेट आधारित मिश्रण होता है, जिसका इस्तेमाल साबुन बनाने में किया जाता है। जब वायरस इस लेप के संपर्क में आता है तो उसकी बाहरी झिल्ली नष्ट हो जाती है। विषाणुनाशक मास्क परियोजना कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड द्वारा चुनी हुई शुरुआती परियोजनाओं में से एक है। प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक वैज्ञानिक निकाय है। विषाणुनाशक मास्क परियोजना को पिछले साल मई के महीने में कोविड-19 से लड़ने के लिए नए समाधानों की खोज के रूप में बोर्ड की तरफ से वित्तीय सहायता प्राप्त हुई थी। इस मास्क को विकसित करने वाली firm Thinker Technologies India Private Limited का दावा है कि ये मास्क सामान्य N95 और साथ ही थ्री प्लाई और कपड़े के मास्कों की तुलना में कोविड-19 के प्रसार को रोकने में अधिक प्रभावी है। फर्म के इस मास्क के पेटेंट के लिए भी आवेदन किया गया है और व्यावसायिक तौर पर इसका उत्पादन भी शुरू कर दिया गया है। आज के इस अंक में बस इतना ही। बुलेटिन कोविड-19 के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे। आप सबसे अनुमति लेने से पहले एक विनम्र अनुरोध, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, आविष्कार और नवाचार जगत के विश्वसनीय कार्यक्रमों को देखने के लिए अपने मोबाइल पर India Science ऐप अवश्य डाउनलोड करें। एक बात और, देश का अपना विज्ञान चैनल India Science टीवी अब फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम पर भी उपलब्ध है। हमारे कार्यक्रमों के बारे में आप अपने फीडबैक एवं सुझाव हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल पता है feedback at the rate India science dot in. इसी के साथ अपना बहुत ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।